So everyone, कैसे हो आप सब हमारे पास आचूगी है Fireworld की newly launched smart watch जो कह है Fireworld Emperor और ये मैंने खुद मंगाई है तो देखते हैं कैसी है ये smart watch आप लोगो को लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए जिस price bracket पे launch हुई है उस price bracket में इतने सारी features कोई और brand प्रवाइड इस time नहीं कर रहा है तो देख लेंगे हम भी आखे लिए smart watch कैसी है सारी testing अगेरा भी करेंगे जैसा कि हम करते हैं अभी चलते हैं पटा Fireworld Emperor को करते हैं unbox और देखते हैं क्या क्या है box contain की बात करो तो यहां पर सबसे पहले मिल जाता है आपको एक manual card एक मिलता है warranty card कुछ subscriptions भी यहां पर provide किये गए हैं साथी साथ एक Pogo pin वाला charging cable मिल जाता है and obviously यह रही smart watch जो कुछ इस तरीके की लगती है detail में इसके वारे में हम आगे बात करेंगे बात की जाए इसके build and design के वारे में तो यहां पर आप लोगको rectangle shape में smart watch देखने को मिल जाएगी थोड़ा watch जो इसका design देखने को मिलता है वो fireball rice type ही देखने को मिलेगा यह पर जो display का size उसको बड़ा कर दिया गया है इसके लाबा इस smart watch में आप लोगको metallic frame मिल जाना है एक button दिया गया है जिसकी वैसे आप लोग sports mode में जा सकते हो और एक मिल जाता है working crown जिसके तो आप लोग menu operate कर लोगे साथी साथ watch faces बगेरा भी change कर सकते हो back side में आपे glass finish दिया गया जो के काफी साइज चीज लगी इस price range में अकसर ये चीज देखने को नहीं मिलती साथी साथ एक side mic दूसरी side speaker मिल जाना है वहीं बात करूँ मैं strap की तो 22 mm का strap मिल जाएक और strap का design काफी unique है और हाथ में पेहनने के बाद काफी बढ़िया भी smart watch लगती है because of straps इस straps से आप लोग बिल्कुल भी eating rash की दिया सो हैड जैसी कोई भी problem face नहीं करने वाले हो तो ये एक अच्छी चीज लगी overall build and design यहाँ पे काफी तगड़ा देखने को मिल जाता है बात करते हैं इस smart watch की display के बारे में तो यहाँ पे आप लोग को 1.96 inch की AMOLED always on display मिल जाती है 600 nits की peak brightness मिलती है जिसकी वैसे indoor outdoor visibility को लेकर आप कोई दिक्कत face नहीं करोगे इस smart watch की जो sharpness है, contrast है सौरी चीज़े काफी balance मिलती है इसी वेज़े से इसकी display जब आप यूज़ करते हो ना तो काफी ज़्यादा अच्छा experience आपको मिलता है साथी साथ यहाँ पे custom watch face भी लगा सकते है और custom watch face की quality अभी आप लोग के सामने है मुझे काफी सही लगी, काफी ज़्यादा natural color प्रोवाइट कर रही है स्मार्ट फोन या बहुत से आप photos को अपनी compare करोगे तो ज़्यादा फर्ग देखने को नहीं मिलेगा तो हाँ या definitely यहाँ पे बहुत अच्छा काम किया गया है इसकी display पे, इसका main highlight भी मैं काऊँगा display ही है अभी चलते हैं इसकी watch UI और features पे डालते हैं heart rate, sleep tracking, weather forecast, music control और आप add components में जाके और भी बहुत सारी चीज़े add कर सकते हो अपने shortcut के लिए उपर से नीचे जैसी आप swap down करोगे setting के कुछ shortcuts मिलेंगे यहाँ से brightness आप adjust कर सकते हो इसके अलावा है यहाँ पे आपको music control का option मिल जाना है साथी साथ मिलता है आपको do not disturb, flash, calling का option, find my phone और यहाँ पे setting, setting के अंदर चलते हैं सबसे पहले menu styles मिल जाना है menu में आपको काफी सारे styles मिलेंगे जैसे कि आप देख सकते हो 4 menu styles यहाँ पे provide किये गए है इसके अलावा यहाँ पे आप लोग को display का option मिलता है brightness, screen time यहाँ से आप लोग screen time अपना adjust कर सकते हो साथी साथ race to wake up, AOD AOD के दो watch faces मिल जाने है एक digital और एक मिलता है analog इसके अलावा यहाँ पे आप लोग को battery का option मिलेगा, vibration, intensity का option मिल जाता है, soft, off, strong साथी साथ languages, QR code don की setting यानि कि जो crown है अपने crown के साथ तो यहाँ से आप वो adjust कर सकते हो, साथी साथ set time, password तो यहाँ पे आप लोग screen lock लगा लोगे system, system के अंदर आपको system info, shutdown, restart and reset को option भी मिल जाता है तो यह थे setting के कुछ shortcuts crown प्रेस करते हैं आप मेन्य मेन्यू में आ जाओगे यहाँ पे सबसे पहले telephone, contact person call records, voice assistant, data workout, workout records workout में आप जाओगे तो यहाँ पे आप लोग को 100 plus sports mode मिल जाएंगे अप के तुरू आप बागी sports mode को यहाँ पे add कर सकते हो, heart rate sleep tracking, blood pressure blood oxygen, messages weather forecast female health tracking, music control training, stop watch timer, alarm clock alarm को आप लोग एप के तुरू ही लगा पाऊगे find my phone, calculator जैसे बहतरीन features भी दिये गए है साथी साथ यहाँ पे calendar भी मिल जाता है जो कि fire world की बहुती कम watches में देखने को मिलेगा इसके अलावा camera control नीचे वाले button को प्रेस करके आप लोग screen lock कर लोगे crown को rotate करके आप लोग menu change कर सकते हो तो यह काफी अच्छी तरीज़ है परफॉर्म भी करता है water resistant की बात करूँ तो IP67 की rating दी गई है इसी smart watch में बारिश पगेरा में यूज़ कर लोगे बट swimming नहीं कर सकते साथी साथ इस smart watch में आप लोगो 7 days का battery backup easily मिल जाना है calling के साथ 2-3 दिन का AOD plus calling आप लोगों को सिर्फ 102 दिन का ही battery backup देखने को मिलता है तो काफी सही है अपने price के हिसाब से Q2C पे आते हैं तो यार इस smart watch को पैन कर मैंने इसका heart rate टेस्ट किया अभी oxymintor नहीं है मेरे पास order कर रखा है पता नहीं मेरा पुराना वाला कहां चला गया कई बार मैंने इसका heart rate चेक आउट किया और Apple की smart watch से compare भी किया तो मुझे काफी सही accuracy लगी है SP2 की बात करूँ तो यहाँ पे भी काफी बड़िया काम कर रही है smart watch कोई दिक्कत वाली बात नहीं है हावा में मैंने टेस्ट किया तो हावा में कोई भी रिडिंग प्रोवाइड नहीं करती है साथी साथ टेवल पे भी चेक आउट किया वहां पे भी पॉप अप बना गया प्लीज वेर दा वाच प्रफरली करके स्टिल मैं यह कहूंगा यार कोई भी smart watch आप लोग उस पर रिलाइमत रहा करो सीरियस सिचेशन में डॉक्टर से कंसल्ट किया करो चलते हैं पड़ावाट कॉलिंग क्वालिटी टेस्ट करते हैं और देखते हैं सामने वाले को आवास कैसे जाती है कोई दिक्कत तो नहीं है से इधर उधर की आवास जादा तो नहीं आरी नहीं बिल्कुल साइलेंट है अदर सिर्फ तेरी आवाज आरी है कॉप करता हैं आप लोग को कॉलिंग क्वालिटी का एक आईडिया हमलिए होगा मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताना आप लोग को कॉलिंग क्वालिटी कैसी लगी मुझे काफी सही लगी है कंक्लूजन पर आते हैं और बात करते हैं क्या आप लोग को फायर वोल्ड एंपरर स्मार्ट वाच लेनी चाहिए या इस प्राइज रेंज में किसी और स्मार्ट वाच के साथ जाना चाहिए देखो यार जिस हिसाप से इस स्मार्ट वाच में फीचर से ना मैंने सोच जाता कि यह साड़े तीन हजार रुपए की कम से कम लाँच होगी बर यहां पर एक काफी अच्छा काम किया है फायर वोल्ड ना कि इसको तीन हजार रुपए में लाँच कर दिया है और मेरे इस आप से most value for money स्मार्ट वाच बन जाती है यह अंडर 3000 डेफिनेटल आप लोग ले सकते हो इसके अलावा मैंने सारी चीज़े आप लोग के सामने इसलिए भी रखी है ताकि आप लोग खुद भी एक डिचीजन ले पाओ बागी अगर आप लोग किंग के साथ इस smart watch का comparison वीडियो देखना चाते हो तो इसके लिए comment section में मुझे बता देना या फिर कोई और smart watch के साथ comparison वीडियो चाते हो तो वो भी बता देना यही ती यार आज की वीडियो अगर आप लोग के इस smart watch में interested हो तो link description में वहाँ से जाके check out करना मत बुलना मैं मिलता हूँ आप लोगों से next वीडियो में तब तक के लिए पाई बाई